नमस्कार। आजकल पाकिस्तान के नेताओं के अलग ही तेवर हैं। एक इमरान खान है जिन्होंने ये बोला था कि पाकिस्तान के इन तीन टुकड़े हो जाएंगे। अब ये बेनजीर भुट्टो के बेटे बिलावल भुट्टो,
आप सोचें कि अगर कल बना था बांग्लादेश तो फिर आप अगर अपना जुल्म करते रहोगे, अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जैसे जमात खड़े नहीं होंगे तो फिर कल सिंधु देश भी बन सकता है, सराइकी देश भी बन सकता है, पख्तूनों का देश बन सकता है।
खैर बेनजीर भुट्टो के बेटे हैं तो इसका मतलब ये नहीं हो जाता कि वो उनमें काबिलियत भी हो। बिलावल भुट्टो जो कि ये बोल रहे थे कहां पे टांग रही हैं, अपने कंट्री की नेशनल लैंग्वेज जानते नहीं है वो, लेकिन वो बोल रहे हैं कि पाकिस्तान के टुकड़े हो जाएंगे, सिंधु देश अलग हो जाएगा, बलूचिस्तान अलग हो जाएगा। भाई आपको ये लैंग्वेज, एक फॉरेन मिनिस्टर ये लैंग्वेज बोले कि पाकिस्तान टूट जाएगा, शर्म की बात है और शर्मनाक बात है। लेकिन क्यों ऐसा बोल रहे हैं ये सारे के सारे मिनिस्टर्स या prime minister, former prime minister Imran Khan या इतने बड़े लीडर्स? इसी पे बात करने के लिए हमारे साथ फखर यूसुफजई साहब, इनको अब कौन नहीं जानता है। फखर साहब सीनियर जर्नलिस्ट है पाकिस्तान के और साथ साथ एक एनालिस्ट भी हैं और बड़ी ही न्यूट्रल बात करते हैं और पाकिस्तान की गवर्नमेंट को तो खरी खरी सुनाते हैं। फखर साहब, बहुत बहुत स्वागत आपका हमारे शो में। पहली चीज फखर साहब, ये क्या ये बिलावल साहब फॉरेन मिनिस्टर हो करके टूट जाएगा पाकिस्तान, ऐसी लैंग्वेज क्यों बोल रहे हैं ये?
जी, बहुत Rohit ji, thank you very much for inviting and आपके जो व्यूअर्स हैं उनको भी नमस्ते and good afternoon to all of you. तो बात बड़ी अजीब और बड़ी हैरानकुन किस्म की इसलिए है कि ये लोग, हालांकि ये वो लोग हैं जो कहीं ना कहीं ये गवर्नमेंट में रहे हैं। कभी कश्मीर में इनकी गवर्नमेंट होती है, कभी गिलगित बल्तिस्तान में होती है, सिंध में तो इनकी परमानेंट हुकूमत आ रही है। जिस तरह पंजाब में मुस्लिम लीग नून वाले हुकूमत में रहे हैं बहुत लंबे अरसे से। अब अगर आज वो ये बातें करते हैं तो सर फिर आप किस चीज़ की पार्टी है आपकी? आ, इनकी पार्टी को रोहित जी मैं बता दूं, चारों सूबों सूबों की जंजीर बेनजीर बेनजीर ये नारा हुआ करता था। हम छोटे होते थे, हम ये सुनते थे, बाकायदा इनके पोस्टर्स पे ये नारा लिखा होता था, ये जंजीर वाला, ठीक है। और शायद मैं कहता हूं इनकी मदर तक ये पार्टी थी बिल्कुल चारों सूबों में। मेरे खैबर पख्तूनख्वा में इनका एक बहुत बड़ा होल्ड था और मैं ये कह सकता हूं कि अवामी नेशनल पार्टी जो बादशाह खान बाबा की बड़ी जबरदस्त किस्म की पार्टी रही है, उनसे ज्यादा होल्ड इनका हुआ करता था और खैबर पख्तूनख्वा को लाड़काना कहा जाता था। अब मर्दान मेरा डिस्ट्रिक्ट है, वहां पे इनका एक सिंगल रिप्रेजेंटेटिव नहीं है। कुछ अरसा पहले मुझे टीवी के लिए किसी पॉलिटिशियन की जरूरत थी फ्रॉम मर्दान डिवीजन, तो मुझे कोई मिला नहीं। और ये बात मैं अभी रिसेंटली दुबई में एक पीपल्स पार्टी के कुछ लोग थे, काफी सीनियर लोग थे, उनके साथ बैठा हुआ था, तो मैंने उनको ये बात कही, वो सर पकड़ के बैठे हुए कहते यार वाकई हमारी पार्टी जो है ना वो मतलब लाड़काना अभी क्या सिंध के कुछ डिस्ट्रिक्ट्स तक ही महदूद हो गई है। तो सर आप अगर काम नहीं करेंगे और आप मुझे ये डरा के रखेंगे कि ये हो जाएगा तो वो हो जाएगा, आप क्या कर रहे हैं? आप अगर डिलीवर नहीं कर रहे या आपको डिलीवर नहीं करने दिया जा रहा, आपके जो नाना थे वो भी बड़ा रेजिस्ट करते थे, आपकी मदर ने बड़ा रेजिस्ट किया था, जनरल परवेज मुशर्रफ ने उनको मना किया था कि आप पाकिस्तान ना आए, उसने कहा जनरल साहब मैं आ रही हूं बल्कि मैं आ गई हूं। हालांकि बावजूद उसके कि उससे कुछ अरसा पहले अक्टूबर में भी उसके ऊपर एक अटैक हुआ कराची में, लेकिन उसके बावजूद बेनजीर शहीद जो है वो आई रावलपिंडी में लियाकत बाग के अंदर उसने जलसा किया। मैं ये कहता हूं कि यार इन लोगों को थोड़ा सा सीखना चाहिए उनसे। और दूसरी बात रोहित जी, थोड़ा सा डेमोक्रेसी की जो है ना इन पार्टीज में जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं इनमें कमी है, वो मियां नवाज शरीफ की हो, इमरान खान की हो या आसिफ अली जरदारी साहब की पार्टी यानी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। तो ये बजाय इसके कि ये जो कोर इश्यूज हैं अवाम के यानी जनता के, उस पे ये फोकस करें, ये इस तरह की बातें करते हैं कि शायद इससे हमें वोट मिल जाएगा। आपको याद होगा अभी कुछ अरसा पहले इन्होंने यूनाइटेड नेशन की जनरल असेंबली में इंडियन प्राइम मिनिस्टर को अब्यूजिंग लैंग्वेज यूज की उनके लिए, और यकीन करें उसका और कोई मकसद नहीं था। उस वक्त भी मैंने बोला था, आज भी मैं बोल रहा हूं, ज्यादा पुरानी बात नहीं है, डेढ़ दो माह पुरानी बात है, नवंबर या दिसंबर में मैंने कहा यार आपको उससे अगर कोई फायदा होता है तो फिर पूरे पाकिस्तान के तेईस करोड़ आवाम को कहें कि यार इंडियन हुकूमत या इंडियन हुकूमत के जो मेन मेन लोग हैं, डॉक्टर जयशंकर हैं, Narendra Modi जी है या और जो बड़े नाम हैं, उनको आप गालियां देने से आपको फायदा होगा तो चलो तेईस करोड़ यही काम पे लग जाएंगे, उनको अगर तीन वक्त की रोटी इससे मिलेगी, उनके पास बिजली इससे आएगी, उनके पास रोजगार के मौके इस चीज से आएंगे, उनके पास सिक्योरिटी की सिचुएशन बेहतर होगी, तो सर हम आपके साथ खड़े, अगर गालम गलोच से चीज चलती है। और मैंने उस वक्त भी रोहित भाई कहा था कि मेरे ख्याल में ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के पढ़े हुए हैं इमरान खान साहब भी और बिलावल भुट्टो जरदारी साहब भी। मैंने कहा यार आपको तो एक बड़ा मंजा हुआ पॉलिटिशियन होना चाहिए, एक बड़ा स्ट्रॉन्ग किस्म का पॉलिटिशियन होना चाहिए। आप अब्यूजिंग लैंग्वेज ना कहें, आप कहें कि हाँ भाई हम इस लेवल पे दोबारा आएंगे कि हम आपको यहाँ पे कॉन्टेस्ट करेंगे, यानी floor of the house parliament में, यूनाइटेड नेशन के पार्लियामेंट में हम आपको टफ टाइम देंगे। ये नहीं कि आप जी आप ये है तो आप वो है तो आप, यार मतलब what is this. ये चीज उन्होंने पॉलिटिकल गेन्स के लिए की, और ये जो आप स्टेटमेंट बता रहे हैं, यकीन करें ये भी अपने पॉलिटिकल गेन्स के लिए ये लोग कर रहे हैं। हालांकि अफसोसनाक है, हुकूमत तो सर इनके पास है ना, फॉरेन मिनिस्टर एक बहुत बड़ी सीट होती है, किसी भी कंट्री का फॉरेन मिनिस्टर मामूली आदमी नहीं होता। अगर प्राइम मिनिस्टर के बाद कोई होता है तो वो फाइनेंस मिनिस्टर और फॉरेन मिनिस्टर होता है, इंटीरियर उसके बाद आती है, इंटीरियर मिनिस्ट्री या होम मिनिस्ट्री जिसको आप कहते हैं। तो वो इस तरह की फजूल बातें क्यों कर रहे हैं? और सबसे बढ़कर रोहित जी, ये हालत बनाई किसने? ये मैंने बनाई, ये आपने बनाई, ये Narendra Modi साहब ने बनाई, ये किसी और एक्स वाई जेड पाकिस्तान की अवाम ने बनाई? नहीं, उनका कोई वो नहीं है। ठीक है, मैं कहता हूँ कि कहीं ना कहीं हम भी कसूरवार होते हैं कि हम गलत लोगों को चूज करते हैं या हमसे करवाया जाता है। अगर हम इन चीजों से निकलेंगे तो मेरे ख्याल में हम आगे बढ़ेंगे और इधर उधर बजाय देखने के हम अपने घर पे फोकस करें। इन मसाइल का जो प्रॉब्लम्स हैं इसका हल भाई ना सऊदी अरेबिया आपको करके देगा, ना यूएई करके देगा, ना अमेरिका करके देगा, ना वर्ल्ड बैंक और ना आईएमएफ करके देगा और ना कोई और कंट्री करके देगा। भाई अगर कोई अपने अपने काम में लगा हुआ है तो जब वो अपने काम कर रहे हैं तो हमें भी अपने काम करने हैं, हमें भी अपने प्रॉब्लम्स के सोल्यूशंस को ढूंढना है। जो जो प्रॉब्लम्स आ रही है, फाइनेंशियल क्राइसिस से हम हम गिरे हुए हैं, इसके अलावा सिक्योरिटी सिचुएशन खराब हो रही है, बाकी पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है। फिर पॉलिटिशियन में और एक आम आदमी फर्क क्या हुआ? अगर वो भी मुझे यही बात बता रहा है कि जी ये फलां अलग हो जाएगा तो ढिमका अलग हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, बजाय इसके कि आप एक प्रोडक्टिव काम करें। हर जगह पे जो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं, एक तो अपने अवाम को डिलीवर करें, जहां पे आपकी पिछले तकरीबन 20 से 25 साल हो गए कि आपकी सिंध के अंदर हुकूमत है, सिंध के अंदर आपने क्या डिलीवर किया? कराची के अंदर आप जो एडवर्टाइजमेंट में दिखा रहे हैं और जो एक्चुअल सिचुएशन है कराची की, बिलीव मी रोहित जी के आज से तकरीबन डेढ़ साल पहले मैं काफी लंबे गैप के बाद कराची गया और मुझे दुख हुआ। कराची ठीक है, पहले भी मसले मसाइल थे, वो कोई न्यूयॉर्क या वॉशिंगटन डीसी या लंदन या इस्तांबुल नहीं था, लेकिन एक बड़ा बेहतर शहर था। उनकी उसके रोड सिक्योरिटी सिचुएशन बेहतर थी, लोग रातों को फिरा करते थे, सारा कुछ होता था। अब आप यकीन करें कि अभी एक एक बार्बर की शॉप पे लोग आए और वहां पे बैठे हुए जितने लोग थे तकरीबन 11 लोगों से मोबाइल वॉलेट सब कुछ लेके चले गए। इसके ऊपर आपने कभी बात नहीं की कि ये कौन कर रहा है, ठीक है। फिर इसके साथ साथ अगर किसी चाय के ढाबे पे आप रात को बैठे, कराची वालों को आदत है, गालिबन मुंबई में भी मैंने ये सुना है कि इस तरह की एक्टिविटीज लोग रातों को लेट नाइट बैठे होते हैं, तो कराची में भी ये ट्रेंड है, बहुत पुराना ट्रेंड है। वहां पे अगर आप बैठते हैं, आएंगे बड़े आराम सुकून से और पूरा अपने साथ ये कपड़े का क्लॉथिंग बैग जो है लेके आते हैं और उसके अंदर सारी चीजें डाल के निकल जाते हैं। सर आप इसके ऊपर काम करें, कराची के लोगों को डिलीवर करें। वहां पे बहरिया टाउन और डीएचए ने जो अंत मचाई हुई है, जो कराची के लोगों का सारा पानी चूस कर वो पी गए हैं, अपने तरफ वो लाइनें मोड़ दी उन्होंने, उसके ऊपर आपने कभी बात नहीं की कि भाई इस अवाम का हक क्या है जो बेचारे रोज जो वैसे ही बीस पच्चीस हजार मुश्किल से कमाते हैं, वो हजारों रुपए महीने का पानी के ऊपर लगाते हैं। इतने बड़े शहर, दुनिया का बारहवां बड़ा शहर है, आपकी ये हालत है और आप बातें इस तरह की कर रहे हैं। वैसे तो आप कहते हैं जी हम ये कर देंगे तो हिंदुस्तान को ये करें, भाई कुछ ना करो, हमें नहीं चाहिए हिंदुस्तान को कुछ करना, हमें ये चाहिए कि आप हमें डिलीवर करो, हमारे लिए वो सबसे बड़ी चीज है, बजाय इसके कि आप हिंदुस्तान को धमकियां लगाएं, हमें उन धमकियों से क्या लेना देना।
जंगे आपने करके देख ली और डिप्लोमेटिक फ्रंट पे आपने लड़के देख लिया, सारा कुछ करके हो गया, अब आगे बढ़ो भाई, बस खत्म करो। अब आपने क्या करना है? हमें आपकी ये वाली चीज हमें आपसे नहीं चाहिए भाई, आपसे जो चीज हमें चाहिए वो लोकल जनता को, यहाँ की जो अवाम है उनको डिलीवरी चाहिए। अगर सिंध में आपकी हुकूमत है तो वहां की अवाम को आप डिलीवर करें। फ्लड आया हुआ है, पानी नहीं निकल रहा, क्यों नहीं निकल रहा? वडेरों की जमीनें आपने खाली करवाने के लिए छोटे जो गरीब अवाम है उनके गांव में आपने पानी डाल दिया। वहां पे मियां मिट्टू जो हिंदू कम्युनिटी के साथ जो करता है उसके ऊपर आप क्यों नहीं बोलते? आप इतने पावरफुल आदमी, अगर आप जस्टिस नहीं लेके आ सकते अपनी सोसाइटी के अंदर तो सर फिर मैं कहता हूं ये वाली कहानी कि ये चला जाएगा तो वो चला जाएगा, ये जाएगा और ये आएगा तो हम ये कर देंगे, हम वो कर देंगे, ये फजूल बातें। आप अगर आपके पास इख्तियार है, आपके पास पावर है और आपके पास आता रहता है, आप कोई पहली दफा पावर में नहीं आए, बहुत पुराने आ रहे हैं, तो ये चीजें आपको डिलीवर करना है। अभी क्योंकि इन्होंने डिलीवर कुछ किया नहीं है, अभी इनको डर है कि यार अभी मैक्सिमम छह महीने या तीन महीने या चार महीने के बाद या उससे पहले जनरल इलेक्शन आने वाले हैं, तो इसी तरीके से वो लोगों को कहेंगे यार हमने बचाया वरना ये तो डूब गया था। भाई डूबा हुआ तो पहले से, उसमें अब सबका अपना अपना कंट्रीब्यूशन है, आपका भी कंट्रीब्यूशन है, बाकी पार्टीज का भी कंट्रीब्यूशन है, एस्टेब्लिशमेंट का भी कंट्रीब्यूशन है, सबने अपना अपना हिस्सा डाला है इसको तबाह करने में। अब क्यों रो रहे हो? अब सब बैठ जाओ, एस्टेब्लिशमेंट के लोगों को भी बिठाओ कि भाईजान ये होगा तो हमारी अय्याशियां चलती रहेंगी, अगर ये खुदा न खास्ता ना रहा तो आपकी अय्याशियां नहीं चल सकती। अफगानिस्तान में जाके तो किसी ने आपको हुकूमत देनी नहीं है, वहां तो पहले से तालिबान बैठे हैं, वो तो वैसे ही अब इनका मजाक उड़ा रहे हैं, वो जनरल मुबीन साहब रोज कोई ना कोई छोटी वीडियो डाल रहे होते हैं, मतलब कह रहे होते हैं, और उन वो है भी बड़े मस्त किस्म के आदमी जो मैंने उनको देखा है और अब से नहीं है, बहुत पुराने। तो भाई आप काम पे फोकस करें। जब आप डिलीवर करते हैं रोहित जी ना, आपको किसी को गाली देने की जरूरत नहीं होती, आप किसी के साथ मुमारी करने की जरूरत नहीं होती, क्योंकि आपका काम दिखा दिख रहा होता है। जब आपका काम दिख रहा होता है तो लोग कहते हैं हाँ यार वाह वाह जिंदाबाद यार, वाकई आपने डिलीवर किया। कराची के अंदर इस वक्त मैं कहता हूं कि एक मेयर आए थे नेमतुल्लाह खान बाबा जमात इस्लामी के, गालिबन आज से 12-14 साल पहले, अब तो खैर वो रहे भी नहीं। यकीन करें कि रोहित जी, मैं जमात इस्लामी का ना सपोर्टर हूं ना मेरे आइडियोलॉजी उनके साथ मैच करती है, बट उस आदमी ने कराची को डिलीवर किया तो मैं भी याद करता हूं। और कराची में यानी जो एमक्यूएम के लोग हैं, जो सपोर्टर हैं, वो भी नेमतुल्लाह खान बाबा की तारीफ करते। क्यों? इसलिए करते कि उनको उन्होंने डिलीवर किया, बड़े खूबसूरत पार्क्स बना के दिए, रोड्स अच्छी कर ली थी, सीव्यू को बड़ा खूबसूरत बना के दे दिया था और बहुत सारे काम कर दिए थे, तो लोग उनसे खुश थे। पानी के ऊपर उन्होंने काम किया जो अपने टेन्योर में पैसा जो था उनके पास उन्होंने अपने घर में नहीं लगाया, इन कराची के शहर और कराची के शहरियों की बेटरमेंट के लिए लगा। तो यार आज भी 12 साल के बाद वो जिंदा भी नहीं है, लेकिन आज भी उनको लोग अच्छे लफ्जों में याद करते हैं और अपोजिशन के लोग अच्छे लफ्जों में याद करते हैं। यानी एमक्यूएम के लोग तारीफ करते हैं, पीटीआई के लोग तारीफ करते हैं, अवामी नेशनल पार्टी के लोग तारीफ करते हैं, बाकी पार्टियों के लोग तारीफ करते हैं। क्यों करते हैं? क्योंकि डिलीवर किया उन्होंने।
अगर वो डिलीवर करेगा सर, बिलावल साहब डिलीवर करेगा, बिलावल साहब की पार्टी का कोई डिलीवर करेगा, तो हम सर आंखों पे सर हम उनकी तारीफ करेंगे और बताएंगे भी कि यार ये ये डिलीवरी की है। इन्होंने अभी एक काम किया कराची के अंदर, ये रेड लाइन, ग्रीन लाइन और ये ऑरेंज लाइन कुछ शुरू किए बसेस के मंसूबे। मेरे ख्याल में अच्छा इनिशिएटिव है कि अगर ये करे और उसको एक्सपेंड करना चाहिए कि कराची में शायद दुनिया का वाहिद शहर होगा रोहित जी, कभी आपको देखने का मौका मिले तो वहां पे प्रॉपर पब्लिक ट्रांसपोर्ट नहीं है। इतने बड़े शहर में छोटी छोटी वो मिनी बसें सी चलती है और जिस अजाब से लोगों को गुजरना पड़ता है। मुझे एक स्टोरी करनी थी और मैं एक साल पहले मैं उसके अंदर बैठा था, एक दो रूट्स मैंने देखने थे। अब बिलीव मी मैंने तोबा की कि यार ये ये बेचारे रोज जो जाते होंगे उनका क्या हाल होगा। तो ये चीजें हैं, बजाय इसके कि इधर उधर की बातें और खामखा के झूठ के पलंदे आप लेके आए। काम करें, काम खुद बताता है, आपको कुछ कहने की जरूरत नहीं होती और ना एडवर्टाइज करने की जरूरत होती।
या जब आप बात कर रहे थे तो मैं कुछ छोटी मोटी चीजें देख रहा था अपने लैपटॉप पे, साथ में बात आपकी बात सुन ही रहा था। मैं दो चीजें मैं क्लैरिफाई करना चाह रहा था जो कि मैंने अपने नेट पे देखी।
सर।
एक तो दोनों आपके पॉलिटिशियंस जो हैं ये ऑक्सफोर्ड से हैं, बिलावल भुट्टो साहब भी और इमरान खान भी।
बिल्कुल।
हमारे एक फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर मनमोहन सिंह वो भी ऑक्सफोर्ड से थे। अच्छा, उन पे आरोप लगता था वो बोलते कम है, बोलते ही नहीं है। और जो दो बोल रहे हैं ऑक्सफोर्ड के, वो क्या बोल रहे हैं पता है। तो is it time to stop sending our politicians to Oxford?
मेरे ख्याल में अ, मैंने एक एक और साहब से, उन्होंने खैर वो कोई पॉलिटिशियन नहीं है लेकिन वो भी ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के ग्रेजुएट थे, तो मेरी उनसे बात हो रही थी, लंदन में हैं अभी, तो मैंने उनको यही कहा, मैंने कहा यार मुझे तो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से मेरा जो यकीन है <laughs> वो उठ गया। तो हंसे, कहते क्या हुआ? मैं कहा उसकी वजह ये है, मैंने कहा मैं तो खुद नहीं पढ़ा ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी, इत्तेफाक नहीं हुआ और अभी पता नहीं मौका कभी जिंदगी में मिलता है या नहीं मिलता, बट the thing is मैंने कहा यार दो एग्जांपल्स हमारे सामने हैं, एक इमरान खान साहब और एक ये वाले, और भी लोग पढ़े होंगे पाकिस्तान के, बट the thing is कि मैंने कहा ये तो बिल्कुल ही उलट है ना, जो जो जिस लेवल की वो यूनिवर्सिटी है दुनिया की मानी भी लोग एग्जांपल्स देते हैं कैम्ब्रिज और ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी और हार्वर्ड यूनिवर्सिटी अमेरिका की।
हाँ। अच्छा, एक चीज और, हमारे हमारे राहुल गांधी, मैंने उनका भी देखा और नेहरू का भी देखा, पंडित जवाहरलाल नेहरू का।
जी।
जवाहरलाल नेहरू ट्रिनिटी कैम्ब्रिज से पढ़े थे, राहुल गांधी भी ट्रिनिटी कैम्ब्रिज से पढ़े। और राहुल गांधी और बिलावल भुट्टो और इमरान खान, इनकी स्पीच में ज्यादा फर्क नहीं होता है, टू बी प्रिसाइज।
ओके। एक बस सिर्फ अल्फाज आगे पीछे करके बाकी बातें वही सेम होती है। अगर आप उसको एक नॉर्मल उसमें करने या हिंदी में या उर्दू में या अंग्रेजी में, तो फिर आपको लगेगा कि यार तीनों का मकसद और मतलब एक ही है, आपको <laughs> फर्क आपको नहीं मिलेगा।
सही।
तो इसीलिए मैं कहता हूँ यार हम तो पाकिस्तान की यूनिवर्सिटी से पढ़े, उसका भी हम कहते हैं यार लाज रखो भाई, ये कोई ये ना कहे कि यार ये कैसा यूनिवर्सिटी ग्रेजुएट है कि यार इसको ये सेंस नहीं है बात करने का, या इस तरह की फजूल अवल फॉल बोलता है कि यार आप अगर कहते हो कि यार मैं यूनिवर्सिटी ग्रेजुएट हूँ किसी भी यूनिवर्सिटी का, मैं कहता हूँ छोटी सी छोटी यूनिवर्सिटी क्यों ना हो, किसी भी पाकिस्तान की, अफगानिस्तान की, हिंदुस्तान की, बड़ी यूनिवर्सिटीज की बात नहीं कर रहे। आप लोगों की जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी बड़ी फेमस है पाकिस्तान के अंदर, और बहुत सारे आप लोगों के इंस्टीट्यूशन है, पाकिस्तान की लम्स बड़ी फेमस है, कायद आज़म इस्लामाबाद है, आईबीए कराची है। तो मैं कहता हूँ कि उनको छोड़ के मैं कहता हूँ एक आम यूनिवर्सिटी का पढ़ा हुआ ग्रेजुएट भी आ, मतलब मेरे जैसा आदमी सोचता है कि यार पता नहीं वाकई ये कहेंगे ये कैसा एजुकेटेड आदमी है, सिर्फ डिग्री का जो पीस ऑफ पेपर है आ, मतलब डिग्री के तौर पे वो इस आदमी के पास, इसके अलावा इसके ऊपर एक टक्के का फर्क नहीं पड़ा, एक अन्य का फर्क इस आदमी को नहीं पड़ा। तो यार ऐसी एजुकेशन मतलब मुझे तो नहीं समझ आती। और इसमें मेरा ख्याल है ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी वालों की गलती तो नहीं है, वो तो उन्होंने अपना एक सिस्टम रखा हुआ और शायद 200 साल तारीख उन्होंने वैसे नहीं बनाई हुई, उसके पीछे बहुत सारी मेहनत होगी लोगों की और बहुत कोशिश होगी और बड़े अच्छे ग्रेजुएट्स भी नो डाउट के निकले होंगे आपके कंट्री के भी, मेरे कंट्री में भी और बाकी दुनिया में भी। लेकिन अफसोस कि हमारे सामने जो बड़ी एग्जाम्पल है अनफॉर्चुनेटली वो ऐसी है कि वो अफसोसनाक है। वो जब हम देखते हैं तो हम कहते हैं यार ये तो इससे तो अच्छा था हम यूनिवर्सिटी पढ़ते ही ना, बस सिर्फ स्कूल या कॉलेज तक जाते तो ये बहुत था। तो अब यही चीजें अफसोस होता है इन चीजों का। इमरान खान साहब की आप बातें सुनते हैं तो इसी तरह की बातें कर रहे होते हैं, अपने अलावा कोई इंसान का बच्चा उनको लगता नहीं है। वो कहते हैं यार मैं हूं तो सब कुछ है। और अभी अब कल बल्कि कल परसों किसी ने लिखा था तो कि यार वो कह रहे कि हम आजम सवाती के साथ जो हुआ और या जो उनके दूसरे जो थे शहबाज गिल, उनके साथ जो कुछ हुआ हम उसको भूलने के लिए हम तैयार हैं।
राइट।
तो उसने कहा यार वाकई आप भूल जाएंगे? मैंने कहा अपनी अपने फायदे के लिए इमरान खान साहब ये तो उनके साथ हुआ था ना, अगर पर्सनली इनके साथ भी हुआ था तो ये भूलने को तैयार है, लेकिन उसके लिए शर्त एक होती है कि यार उसको चाहिए कुर्सी। तो ये तो है, ये मसाइल तो चल रहे हैं।
गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर दिल्ली में इतना फेमस हुआ करता था कि वहां यहाँ पर ओल्ड रावियन एसोसिएशन होती थी, एलुमनाई की रावी रावियन एसोसिएशन हुआ करती थी। खैर वो तो इंडिपेंडेंस से पहले पढ़े थे तो वो सारे के सारे उनकी डेथ हो चुकी, लेकिन एक बड़ी स्ट्रॉन्ग एसोसिएशन यहाँ हुआ करती थी। और आ, मतलब दिल्ली की एक जो वो प, वो पंजाबी एरिया है, पटेल नगर हो, बड़ा एफ्लुएंट एरिया है वो, जितने भी लोग वहां से रेफ्यूजीज आए थे, आज के डेट में जितने भी रेफ्यूजीज आए थे, आज के डेट में अपनी मेहनत से, अपनी मेहनत से आज के डेट में कोई भी आदमी करोड़पति से कम नहीं है, सबने मेहनत की। और सिचुएशन यही है कि कई कई करोड़ के मकान में बैठे हैं और बिजनेस भी, पांच पांच छह छह कार खड़ी हैं सबके सामने।
बिल्कुल। जबरदस्त।
मेहनत ही की, मेहनत करने के साथ साथ उन्होंने जैसे बोलते हैं कि पढ़ाई भी ली, हर हर फील्ड में काम किया उन्होंने। वो वो लोग उस एसोसिएशन के लोग थे और बड़े बड़े होटल्स में पार्टी किया करते थे। इंडिया दिल्ली का सेंट स्टीफेंस कॉलेज पाकिस्तान में शायद ना जाना जाता हो, लेकिन जियाउल हक उसी से पढ़े हुए थे। ये हमारे कॉलेजेस की सिचुएशन है। और जहां तक बात करें हम कि ऑक्सफोर्ड हो या ट्रिनिटी कैम्ब्रिज हो, यहाँ के पढ़े हुए लोगों से उम्मीद तो यही होती है कि थोड़ा सा बेटर बात करें।
बिल्कुल।
राहुल गांधी कई बार कई बार राहुल गांधी समझदारी की बात भी करते हैं, ऐसा ही नहीं है कि हमेशा वो ही बात करते हैं जो जो मीडिया में दिखाई जाती।
बिल्कुल। एग्जैक्ट
साथ में अब आए फाइनल उस पे दूसरे पे कि क्या कल आपके प्राइम मिनिस्टर ने एक स्टेटमेंट दिया था कि एक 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 न्यूक्लियर पावर को भीख मांगनी पड़ रही है, बड़े शर्म की बात है। तो ये प्राइम मिनिस्टर बनने से पहले उन्हें नहीं पता था कि हमें कहीं ना कहीं कटोरा लेके जाना पड़ेगा?
सब पता था, बिल्कुल पता था। मैं कहता हूँ कि शहबाज शरीफ साहब को आ, मतलब अफसोस होता है मुझे इस चीज़ के ऊपर और मियाँ नवाज़ शरीफ साहब और बाकी जो साहब लोग हैं जितने भी तेरह पार्टियों की हुकूमत है अफसोस इस चीज़ का होता है कि इन इनको सब पता था और ये कह रहे थे कि यार ये डूब रहा है हम इसको दोबारा निकालेंगे। तो अगर आप डूबने से आप कह रहे हैं कि जी हम निकाल निकालने से तो हम रहे, हम निकाल तो ना सके, लेकिन मजूद मजीद हमने डबो दिया और अभी हमें शर्म भी आनी चाहिए कि यार हम जिसे कहते हैं कि दुनिया भर में फिर रहे हैं और मांग रहे हैं, तो सर ना मांगे ना। आप मुझे ये बताएं रोहित जी कि अभी इन्होंने डेढ़ सौ से 200 लग्जरियस कार जिसकी कीमत तीन साढ़े तीन लाख dollar है एक गाड़ी की, उसके लिए एलसीज आप खोलते हैं। सर मुझे ये बताएं, पाकिस्तान की 96 परसेंट पॉपुलेशन तो ऐसी है कि वो बेचारी, मैं कहता हूँ एक छोटी सी जो मारुति सुजुकी आप लोगों की मेरा ख्याल सबसे छोटी गाड़ी है, हमारे यहाँ अभी मेहरान सबसे छोटी गाड़ी है, वो भी अफोर्ड नहीं कर सकते।
या
तो वो तीन लाख dollar की या साढ़े तीन लाख dollar की गाड़ी क्या लेंगे?
उस
अपने लिए मंगवा रहे हैं ना, अपने लिए। आप ऐसे कहते हैं कि हमारे पास पैसे नहीं है, मेडिसिन नहीं आ रही, गाड़ियों के पार्ट्स नहीं आ रहे।
कितने की ये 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 मेहरान कितने की मिलती है वहां पर?
हाँ,
मारुति 800 के नाम से इंडिया में मिलती थी।
मेहरान मैं मेहरान जो बंद हुई है जिस वक्त तो आठ लाख रुपए में मिला करती थी पाकिस्तानी।
हाँ, यहाँ पे ढाई लाख की थी। वो खरीदने की औकात नहीं थी, 99% के खरीदने की औकात नहीं थी।
अच्छा, आठ लाख रुपए में बिल्कुल, मतलब अब उन्होंने बंद की 2019 या 20 में उन्होंने बंद कर दी और हालांकि मैं कहता हूं कि बड़ी खराब गाड़ी होती थी। आठ लाख रुपए उस वक्त काफी चीज इसलिए थी कि उस वक्त सवा डेढ़ सौ रुपए का या सवा सौ रुपए का dollar हुआ करता था, तो उस हिसाब से वो गाड़ी बहुत महंगी थी। आज के चले आठ लाख रुपए इतने नहीं बनते, तीन चार लाख रुपए अगर हिसाब लगाया जाए तो ये बनते हैं उस वक्त के, लेकिन उस वक्त की काफी महंगी गाड़ी होती थी, तो वो तो वो अफोर्ड नहीं कर सकते। बाइक्स की प्राइसेस यकीन करें कि रोहित जी रोज हमारे मीडिया के ग्रुप से रोज उसमें आ रहा होता है, गाड़ियों की कीमतें किस तरह बढ़ती हैं, चार लाख, पांच लाख, छह लाख, ग्यारह लाख, पंद्रह लाख, इस तरह गाड़ियों की प्राइसेस बढ़ रही है। जो टोयोटा की गाड़ियां आ रही है, सुजुकी की आ रही हैं, या फिर इंडस इसकी होंडा एटलस की आ रही है, तो ये सारे लोग ये कर रहे हैं, वो कह रहे हैं जी हमारे पास जो रॉ मटेरियल पड़ा हुआ था वो अब खत्म हो रहा है, हमें मजीद मंगवाने के लिए एलसीज हमारी ओपन नहीं होती, लेकिन लग्जरीज गाड़ियों के लिए खुलती हैं। और आप जाते हैं, आप स्विट्जरलैंड जाकर जिस होटल में रहते हैं, दुनिया की महंगे तरीन चैन है सर वो, आपको मैं कहता हूं कि भाई अफसोस, आपको बिल्कुल आराम से गेस्ट हाउस लेना चाहिए था वहां पे।
जो 50-100 यूरो में आपको रूम मिल जाता है वो वाला लेना चाहिए था आपको।
हम्म।
उसकी वजह ये मैं कह रहा हूं कि क्योंकि आपके पास कुछ है नहीं, आप गए हुए मांगने के लिए। तो जब आप मांगने के लिए जा रहे हैं, मैं रोज आपके पास आता हूं, मैं कहता हूँ यार मेरी हेल्प करें, और मैं आता हूँ जी, जिसे कहते हैं कि अपने बिजनेस जेट में ब-, बैठ के मैं ट्रैवल करता हूँ, मैं वहां उतरता हूँ न्यू दिल्ली के हवाई अड्डे पर या कहीं और जाके उतरता हूँ, या फिर आठ दस करोड़ की गाड़ी में आ, मतलब आके आपसे मांगता हूँ, आप कहेंगे यार अजीब किस्म का आदमी, कपड़े मैंने हजारों Dollars के पहने हुए, जूते और कपड़े, परफ्यूम मैंने जो है दुनिया की महंगे तरीन ब्रांड्स के लगाए हुए हैं, और मैं कह रहा हूँ जी मैं तो मांगने आया हूँ, तो आप भी कहेंगे यार ये तो बड़ा अजीब किस्म का बेशर्म किस्म का आदमी। मतलब यहाँ के लिए इनके पास इस तरह की अय्याशियों के लिए इनके पास पैसे हैं और अपनी आवाम के लिए इनके पास पैसे नहीं। अफसोस ये होता है कि ये एग्जैक्टली बात सारी एब्सोल्युटली राइट, बिल्कुल स्टैंडर्ड वाले भिखारी।
स्टैंडर्ड वाले भिखारी हैं, स्टैंडर्ड वाले भिखारी।
सर बात ये है कि आप अपने आप को ठीक नहीं करना चाहते, आप मांगते ही रहेंगे।
हम्म।
दुनिया के ऊपर, दुनिया के बहुत सारे कंट्रीज जिसमें इंडिया भी शामिल है, जिसमें दुनिया के और भी बड़े सारे कंट्रीज शामिल है, गरीब हुआ करते थे सर, मुश्किल वक्त भी उनके ऊपर आया, लेकिन उन्होंने सख्त फैसले किए। और वो सख्त फैसले ये नहीं होते कि फखर यूसुफज़ई अगर टाइम की एक रोटी खाया तो उसको कहे कि यार उसको चार हिस्सों में करके एक हिस्सा उसको खिलाया करो ना, उसने कहा नहीं, उसने कहा जो आम आदमी रोटी खाता है उसको खाने दो, लेकिन जो मैं उसके ऊपर जो इंपोर्टेड बटर और हनी लगा के खाता हूं वो नहीं लगाऊंगा, वो खाऊंगा मैं, ठीक है।
हम्म, राइट, राइट।
और मैं भी उसी तरह की आम दाल सब्जी और इस तरह की चीजें खाऊंगा जो एक आम आदमी, हालांकि इस वक्त रोहित जी आम आदमी की पहुंच से दाल सब्जी रोटी निकल चुकी है। दाल की कीमत जो जो एक है ढाई सौ से तीन सौ रुपए पर केजी है, चावलों की कीमत साढ़े तीन सौ रुपए पर केजी है, प्याज और टमाटर भी इसी तरीके से, आलू ले लो, मतलब जो भी आप चीज बात करो वो ऐसी है कि एक आम आदमी यकीन करें कि चीखें निकल जाती हैं उसकी। मतलब मैं कहता हूं कि मतलब thanks to God कि बहुत शुक्र है मतलब उस जात का कि कभी ऐसी परेशानी नहीं आई। अपने खेत की गंदम आज भी हम खा रहे हैं, लेकिन यार किस कितनों के पास ये ये फैसिलिटी है, कितने ये प्रिविलेज है ये लोग कि उनको ये चीजें, उनको कोई मसला नहीं होता, फ्रिज खोलते हैं तो दस चीजें पड़ी हुई होती। बट the thing is कि मैं कहता हूं कि यार बात ये होती है कि मैं अगर कहता हूं कि हाँ मैंने लीडरशिप करनी है तो फिर मुझे उस तरह बनना पड़ेगा जिस तरह मेरी आम जनता है। मुझे ये नहीं बनना पड़ेगा कि मैं कहूंगा नहीं यार गुची से नीचे तो मेरी भाई स्टैंडर्ड नहीं है, इससे ऊपर जा सकता हूं, इससे नीचे मैं नहीं आ सकता। तो अगर मैं ये चीजें करूंगा और फिर मैं कहूंगा जी मैं आप लोगों का पॉलिटिकल लीडर हूं, और यार मैं जाता हूं अमेरिका वालों के सामने, कभी कभी आईएमएफ वालों को मैं कॉल करता हूं, कभी सऊदी अरेबिया के पास अपने जनरल आसिम मुनीर साहब को भेजता हूं, कभी दुबई जाके उनके शेखों के सामने कहता हूं कि सर कुछ मदद करें। सर वो भी अब नहीं करते। उसकी वजह यह कि अब उनको भी बात समझ आ गई है कि यार बहुत हो गया, पचास सालों से ये ड्रामा चल रहा है और कब एंड होगा। वो मैं उस दिन भी अपने वीडियो में बोल रहा था कि यार वो होता है ना कि जिस तरह आपका बिगड़ा हुआ बच्चा फिर बाद में पेरेंट्स भी कहते हैं भाई निकल इधर से, जो करना है कर, किसी के साथ तू लड़, लड़ाई करता है या किसी के मतलब जाके मजदूरी करता है या कुछ भी करता है, अपना आप पाल, हम हमें माफ कर दे, हम आपको नहीं पाल सकते, हमें ना पाल। तो सर इस वक्त दुनिया ये वाला जो ट्रीटमेंट है वो हमें दे रही है और मेरे ख्याल बिल्कुल सही कर रही है, बिल्कुल सही कर रही है। उसकी वजह यह कि वरना हमने सही नहीं होना सर, हमने कभी सही नहीं होना, हमने अपनी फुल जो अयाशियां हैं हमने वो जारी रखनी है। कुत्ते बिल्लियों का खाना हमारा बाहर से ही आएगा, इंपोर्टेड फूड खाएंगे वो वो लोकल वाला तो सवाल ही नहीं पैदा होता ना हम उनको खिलाएं। हमने यहाँ की चीज ना पहननी है, ना यहाँ की छोटी गाड़ी में सफर करना। हालांकि अब यहाँ की जो जो आम गाड़ी है ना 1500 सीसी वाली और 1300 सीसी वाली और 1800 सीसी वाली, उसकी कीमत भी 7.2 मिलियन प्लस में है। वो भी कोई आम गाड़ी अब नहीं है, वो भी मतलब एक लग्जरियस गाड़ी में अब आना शुरू हो गई क्योंकि प्राइसेस इतनी बढ़ गई है। उसमें ये नहीं फिरते, ये टोयोटा की गाड़ी में सर नहीं फिरते, ये ऑडी में, बीएमडब्ल्यू में, मर्सिडीज बेंज में, और वो भी लेटेस्ट सीरीज होनी चाहिए, आम गाड़ी नहीं होनी चाहिए। सर जब आप ये वाला बिहेवियर रखते हैं और फिर आप देखते हैं कि जी दुनिया आपको हेल्प नहीं करती, दुनिया ने आपका ठेका नहीं लेके रखा हुआ, दुनिया आपके लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं है, दुनिया आपके ब्लंडर्स की जिम्मेदार नहीं है। आपने अगर कुछ खुद किया है ठीक है, अगर दुनिया ने भी किया है तो क्या आप सोए हुए थे उस वक्त? अगर मैं किसी और को ब्लेम कर दूं, मैं अफगानिस्तान के खाते में डाल दूं, मैं अमेरिका के खाते में डाल दूं, क्या हमारे पास दिमाग नहीं था?
राइट।
हम क्या सोच के ये सारा कुछ कर रहे थे? जब हमने उस वक्त नहीं सोचा, आज सोचना पड़ेगा। ऑप्शन कोई नहीं है। ऑप्शन ये है कि आप जीरो से स्टार्ट लो और आगे बढ़ो, बेशक छोटे छोटे स्टेप्स लेना शुरू कर दें। मैं ये नहीं कहता कि एकदम से हम पहुंच जाएंगे और हमारी इकोनॉमी जिस तरह की आप लोगों की टॉप फाइव इकोनॉमी में आपकी इकोनॉमी आती है तो हम भी आ जाएंगे, नहीं, उस पर टाइम लगेगा, बल्कि बहुत ज्यादा टाइम लग सकता है और बहुत ज्यादा मेहनत चाहिए, लेकिन एक डायरेक्शन की तरफ हम जाना तो शुरू कर लेंगे ना। कम से कम ये जिसे कहते हैं नेपाल, भूटान और अफगानिस्तान से तो कम से कम बेहतरी की तरफ आ जाएंगे ना। ये चीज हमें करनी है, वरना ये वाली कर के हमें जी शर्म आती है और ये बड़ा अफसोस होता है कि जी न्यूक्लियर पावर, तो सर ना न्यूक्लियर पावर का आपको किसी ने कहा है और ना मांगने का आपको कोई कहता है कि आके हमसे मांगो, ठीक है। जब आपको कोई नहीं कहता तो आप अपने चादर को देखकर, वो कहते हैं ना पाँव फैलाओ, उससे जब आप पाँव को बाहर निकालोगे तो फिर ये हालत होगी जो इस वक्त हमारी उभी हुई है। और दुबई हो गया, कुवैत हो गया, कतर हो गया, सऊदी अरेबिया हो गया, या कोई और दुनिया की कंट्रीज हो गए। अब मेरे ख्याल उन्होंने पक्का फैसला कर दिया। वो ऐसा नहीं है कि वो पहले जिसे कहते हैं ना ब्लैंक चेक हमें पकड़ा के जा बेटा अय्याशी मार, जो करना है करो, वो अब नहीं करते। वो अगर पैसे देते भी हैं वो बाकायदा बताते हैं कि भाई ये ये चीजें और अगर हम मांगेंगे तो आपने हमें विद जिसे कहते हैं ना 24 टू 48 या 48 टू 72 आवर्स आपने हमें पैसा वापस करना। अब वो इस तरह की कंडीशंस लगाते हैं। वो हमारे लिए नहीं कमाते सर, अगर वो कमाते हैं वो अपने लोगों के लिए कमाएंगे और अपने लोगों के ऊपर लगाएंगे, और राइट उनका है कि वो अपने लोगों पे लगाएं। मेरा राइट नहीं है जी सऊदी अरेबिया के पैसों के ऊपर, मेरा राइट नहीं है दुबई के पैसों पर, मेरा राइट नहीं है लंदन और अमेरिका वालों के पैसों पर या उसके टैक्स मनी पर। वो उनका राइट है जो टैक्स देते हैं वहाँ। मेरा राइट है जो यहाँ मैं देता हूँ टैक्सेस या बाकी चीजें, मेरा इस पे राइट। इसमें से मुझे, मैं कहता हूँ फैसिलिटेट आप करो, मुझे अच्छी हेल्थ फैसिलिटी दे दो, एजुकेशन फैसिलिटी दे दो, इंफ्रास्ट्रक्चर दे दो और हमारी इकोनॉमी और सिक्योरिटी को बेहतर करो। नहीं कर सकते तो भाई निकलो यहाँ से, क्या करना है? वैसे भी आप लोगों के मतलब जब आपकी हुकूमत नहीं होती, हुकूमत जब आपकी नहीं होती रोहित जी, तो ये लोग तो वैसे ही पाकिस्तान में नहीं रहते। इसका बेटा हमजा शहबाज है, लंदन में बैठा हुआ है जी, और वो ऐसे आ रहा होता है जी पाकिस्तान के दौरे पे जी हमजा शहबाज साहब तशरीफ लेके आ रहे हैं।
हम्म।
अबे यार हमारे ऊपर कौन सा एहसान कर रहे हो आप? ना हो भाई, आप आपके बगैर भी हमारे वो पश्तो में कहा है कि मुर्गे के बगैर भी सुबह हो जाएगी, मुर्गा बांग दे, अजान दे या ना दे, सुबह हो जाएगी।
<laughs>
सर आपके बगैर भी डूबे हुए तो हम वैसे ही हैं, मुश्किल में हम वैसे ही हैं।
राइट।
आप लोग मजीद मुश्किल इसलिए बढ़ा रहे हो कि आप अपनी अय्याशियों के लिए मजीद हमसे मांग रहे हो कि यार जरा हो जाओ, होल्ड ऑन होल्ड ऑन, हम मजीद हमें चाहिए क्योंकि हमारी अय्याशियां पूरी नहीं हो रही।
हम्म। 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 राइट। नहीं, एक चीज तो बहुत क्लियर है। देखिए, ये बात आपको बताऊं कि <clears throat> पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर, पाकिस्तान के उनके चाचा हैं, पहले प्राइम मिनिस्टर उनके फादर थे, वो पाकिस्तान यानी कि अपने ही कंट्री दौरे पे आ रहे हैं। तो एक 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 बात तो समझने वाली है कि भाई आप आप अपने आप को क्या अम, क्या वो समझने लगे हैं, मतलब आप अ, अपने आप को क्या ब्रिटिश समझ, अमेरिकन समझने लगे हैं, क्या यूरोपियन समझने लगे हैं? आपके स्किन का कलर क्या है आपको ये पता होना चाहिए, और आप किस कंट्री की वजह से वहां बैठे हैं ये भी आपको पता होना चाहिए। साथ में <clears throat> एक एक और चीज के अ, <clears throat> इनका, इन लोगों का ये जो वहां पहुंच के अपने आप को हीरो समझने लगे, इनका इनका इनके लिए कुछ वर्ड्स होते हैं गवर्नमेंट्स के लिए, जैसे कि प्लूटोक्रेसी। प्लूटोक्रेसी मतलब वो गवर्नमेंट जिसको इंडस्ट्रियलिस्ट या पैसे वाले लोग चलाते हो, और एक क्लेप्टोक्रेसी जिसको क्लेप्टो मीन्स चोरी, जो क्लेप्टोक्रेसी मीन्स चोरों की सरकार हो। तो ये दो वर्ड्स मैं Pakistani media को समझाना चाह रहा था। इसका कोई, मैं किसी को चोर नहीं बोल रहा, मैं किसी को सरकार को ऐसा नहीं बोल रहा।
खुद एक दूसरे को बोल रहे हैं, वो पूरा दिन खुद एक दूसरे को ये इसमें लगे होते हैं, इमरान खान शहबाज शरीफ को, शहबाज शरीफ जो है वो इमरान खान को और जरदारी को, और ये आपस में ये लगे होते हैं, ये आपस में ही काफी एक दूसरे के लिए यही करते रहेंगे और का, काम तो होता कोई नहीं है, यही चल रहा होता।
Right, thanks a lot Fakhar Yousafzai साहब, बहुत अच्छा रहा डिस्कशन आपके साथ। उम्मीद है ये डिस्कशन सुन के लोगों में जागरूकता आएगी और अपना अपना ये तो जरूर बोलेंगे कि यार तुम गलत कर रहे हो, कंट्री इस समय प्रॉब्लम है। इंडिया में इंडिया में गेहूं इस समय, आटा इस समय अच्छा वाला चालीस रुपए किलो और पच्चीस रुपए किलो नॉर्मल आटा जो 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 नॉर्मल दुकानों में बिक रहा है, और बीस से पच्चीस रुपए किलो चावल मिल रहा है। अगर ईगो डाउन करें तो आम आदमी को इंडिया से मिल सकता है, लेकिन ये सर, ये पॉलिटिशियन इनको ईगो नहीं डाउन होती।
एग्जैक्टली I know क्यों करेंगे फिर मजा नहीं आता ना रोहित जी, अफसोस अब एंड हो गया आपके शो का, थैंक यू, लेकिन फिर मजा इनको नहीं आता ना जब इनको ये आटे के बोरी के पीछे एक बैग के पीछे ये लड़ रहे होते हैं तो ये एंजॉय कर रहे होते हैं, यकीन करें ये लोग ये एन्जॉय कर रहे होते हैं, इनको मज़ा आता है कि यार ये अवाम जो है ना लुटी-पिटी जो है ना बुरी हालत में गंदे-मंदे इन्होंने कपड़े पहने हुए हैं, पाँव में जूती कोई नहीं है, सर पे कैप कोई नहीं है, बाल उजड़े हुए हैं, एक अजीब गंदी हालत। They like this type of people. इनको साफ-सुथरा अगर कोई है, एजुकेटेड है, अच्छा खाता-पीता है, अ, अच्छे कपड़े पहने, वो बड़े यूँ हो जाते हैं कि यार ये तो अब कोई है ना कोई बात करे क्योंकि हमारा लिहाज़ तो ये करेगा नहीं। तो इनको ऐसे लोग पसंद है अफ़सोस के साथ।
हम्म। और लोगों को इस बदहाल हालत में रखने का excuse Kashmir. Thanks a lot Fazal साहब फॉर ज्वाइनिंग। उम्मीद है आपके साथ एक डिस्कशन और करेंगे। अभी के लिए नमस्कार, धन्यवाद।
थैंक यू सर, बहुत शुक्रिया। Take care.